नमस्कार दोस्तों, myhindihelp में बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं संतोष और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं राष्ट्रीय मतदाता पोर्टल यानी कि nvsp.in जो वेबसाइट है उसके माध्यम से जैसा कि अब आप अपना voter ID card बनवाने के लिए खुद से आवेदन कर सकते हैं, या फिर अगर आपका voter ID card बना हुआ है तो उसमें आप करेक्शन करवा सकते हैं, जैसे कि आप नाम, डेट ऑफ बर्थ, पता, जेंडर या जो भी आप करेक्शन करवाना चाहें वो सभी चीज़ें आप खुद से घर बैठे-बैठे करवा सकते हैं ऑनलाइन। आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपना एक यूज़र आईडी बनाना होता है, रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसको लेकर के काफ़ी संख्या में मुझे कमेंट प्राप्त हो रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, हमसे पासवर्ड नहीं क्रिएट हो पा रहा है। तो मैं इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप रजिस्ट्रेशन अपना खुद से कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आना है nvsp.in पर। इस वेबसाइट पर आएंगे, राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल ये वेबसाइट है। इसके माध्यम से आप अपना कुछ भी यहाँ से करेक्शन या फिर नया voter ID card बनवा सकते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे आप होम पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा लॉगिन या फिर रजिस्टर। अगर आपने पहले से यूजर आईडी बनाया हो तो रजिस्टर लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपसे यूजर आईडी मांगा जाएगा, यूजर नेम मांगा जाएगा, पासवर्ड मांगा जाएगा, कैप्चा मांगा जाएगा अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। अब आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पर नीचे आपको don't have account register as a new user पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल करके आएगा। यहाँ पर देखिए आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर ये वाला कैप्चा कोड डालना है और सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए पहले हम ये प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। सेंड ओटीपी पर क्लिक किया, अब हमारे फ़ोन पर एक ओटीपी भेजा जाएगा इस नंबर पर, उस ओटीपी को यहाँ पर हमें डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना है। ओटीपी देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो चुका है। अब हमें यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास पहले से voter ID card बना हुआ है, I have epic number पर आपको रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको voter ID card का नंबर डालना है। अगर आपके पास voter ID card पहले से बना हुआ है उसमें आपको कुछ भी करेक्शन करना है। अब आपके पास अगर voter ID card नंबर नहीं है, voter ID card आपका बना हुआ ही नहीं है, तब आपको यहाँ पर देखिए I don't have EPIC number पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम डालना है, उसके बाद अपना लास्ट नेम यहाँ पर आपको डालना है, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालनी है, पासवर्ड आपको सिलेक्ट करना है और दोबारा से पासवर्ड आपको डालना है। चलिए हम इसको पहले डालते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आपको password बनाना है। अब देखिए password बनाने में ज़्यादातर लोग गलती करते हैं, उनको दिक्कत आती है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर रूल्स दिए गए हैं password बनाने के। Password must be at least six character, यानी कि कम से कम छः करेक्टर उसके होने चाहिए आपके password के। दूसरा है password must have at least one digit zero to nine. Zero to nine के बीच में कोई एक डिजिट ज़रूर यहाँ पर आना चाहिए कम से कम, ठीक है। Password must have at least one special character. Special character यहाँ पर होना चाहिए, जैसे कि स्टार या हैश हो गया, इस तरह के स्पेशल करेक्टर जितने भी होते हैं उनमें से कोई भी एक आपको इसमें ज़रूर से डालना होगा, ठीक है। उसके बाद password must have at least one upper case, यानी कि उसमें एक अपर केस भी होना चाहिए वर्ड, जैसे कि ए बी सी डी में आपको एक अपर केस भी रखना होगा। छः डिजिट का होना चाहिए, जीरो टू नाइन के बीच में एक डिजिट ज़रूर होना चाहिए, उसमें एक स्पेशल करेक्टर होना चाहिए और उसमें एक अपर केस में भी एक वर्ड होना चाहिए। तो चलिए हम password आपके सामने बनाते हैं। हम देखिए मैं आपको नोटपैड के माध्यम से बता रहा हूँ कैसे password बनाना, अगर आपको समझ नहीं आता है। जैसे कि मान लो मुझे password बनाना है अपने नाम से, मैंने बना लिया। यहाँ पर देखिए एक अपर केस में हो गया, पहला जो एस है वो मैंने कैपिटल में रखा है, ठीक है। उसके बाद एक स्पेशल करेक्टर डालना है मुझे, स्पेशल करेक्टर में मैं एट द रेट ले लेता हूँ। उसके बाद जीरो टू नाइन के बीच में कोई भी एक आपको डिजिट सेलेक्ट करनी है, तो मैं यहाँ पर 210 सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारा अपर केस भी हो गया, एक स्पेशल करेक्टर हो गया और यहाँ पर जीरो टू नाइन के बीच में भी हो गया। आप चाहे जितना यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, मिनिमम एक ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। ये मैंने एक password बनाया, यहाँ से इसको मैं अब कॉपी करता हूँ और यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर भी पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब मैंने इसको पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से सब कुछ फिल कर दिया है। अब यहाँ पर मैं रजिस्टर पर क्लिक करता हूँ। जैसे रजिस्टर पर क्लिक करता हूँ देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। मतलब हमारा जो password है वो भी सही था, वो हमने यहाँ पर डाल दिया है और वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमने यहाँ पर यूज़र नेम क्या डाला था, हमारा यूज़र नेम है मोबाइल नंबर, वो हम यहाँ पर डालेंगे दोबारा से लॉगिन करने के लिए, और यहाँ पर वही password डालेंगे जो हमने password बनाया था। अब यहाँ पर कैप्चा कोड डालते हैं और लॉगिन पर क्लिक करते हैं। तो देखिए हम फाइनली यहाँ पर रजिस्टर हो चुके हैं, हम लॉगिन हो चुके हैं अपने अकाउंट में। यहाँ पर my profile पे जाएंगे तो यहाँ पर जो जो चीज़ें आपने डाली हैं वो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं क्या क्या हमने डाला था। यहाँ से आप password चेंज कर सकते हैं, एडिट प्रोफाइल भी कर सकते हैं। उसके बाद होम पर जाएंगे। अगर आप किसी भी सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि अगर आप एक नया voter ID card बनवाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर फ्रेश इंक्लूजन एनरोलमेंट ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से क्लिक करके आपको फॉर्म भरना होगा।
मिग्रेशन टू अनदर प्लेस, अगर आपने किसी और जगह पर शिफ्ट हो गए हैं, आप किसी और जगह चले गए हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। करेक्शन करवाना तो यहाँ से करेक्शन करवा सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी दो वीडियो पहले बनाए हुए हैं करेक्शन कैसे करवाना है या फिर आप अपना voter ID card बनवाने के लिए कैसे फॉर्म भर सकते हैं, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें कंप्लीट प्रोसेस मैंने बताया हुआ है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। काफ़ी संख्या में लोगों को दिक्कत आ रही थी, इसलिए मैंने आपको बता दिया है कि रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको की और भी कोई क्वेरी है, अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा।